Welcome 4th class. आज हम करेंगे इंग्लिश रीडर में chapter 6 Internal Beauty means अंदर की सुंदरता। The teacher was teaching similes as beautiful as she asked. जो टीचर थी वो बच्चों को सिमलीज पढ़ा रही थी। सिमलीज होती हैं, ये होता है उपमा अलंकार। इसमें क्या होता है, दो चीज़ों के बीच कंपैरिजन होता है, लेकिन उन दोनों में ना कोई एक कॉमन पॉइंट होता है। अब वो पूछती है कि एज ब्यूटीफुल एज मीन्स सुंदर जैसा पूछती है वो। तो अर्नब नाम का एक बॉय है, वो कहता है कि as beautiful as a rose, कि सुंदर कैसा, रोज़ की तरह सुंदर। फिर नेक्स्ट पूछती है कि एज सॉफ्ट एज, कि सॉफ्ट बताओ कि सॉफ्ट जैसी चीज़ क्या होगी। विशाल बोलता है कि एज सॉफ्ट एज सिल्क, कि सिल्क की तरह soft. And now as ugly as, ugly means जो बदसूरत होता है, जो गंदा दिखता है। द टीचर क्वेश्चन, टीचर ने क्वेश्चन किया एज अगली एज, बताओ कि बदसूरत कैसा होगा। There was a pause, then somebody said in a loud voice as ugly as Pankhuri. कुछ टाइम के लिए सब चुप हो गए। फिर कोई एक बच्चा बोलता है थोड़ा सा लाउड वॉइस में, ऊँची आवाज़ में, कि अगली एज अगली एज पंखुड़ी, कि पंखुड़ी की तरह अगली। पंखुड़ी जो है वो एक लड़की है क्लास के अंदर, यानी कि उसको जो है वो बदसूरत बताते हैं। There were a few giggles and then a pin drop silence, कि कुछ देर तक क्या हुआ, सब हंसे, फिर बाद में सब चुप हो गए। द टीचर वाज शॉक्ड, जो टीचर थी उसको थोड़ा शॉक लगा। She looked around to find who had said that. उसने जो देखा आसपास, उसने देखा कि किस बच्चे ने जो है ये बोला है। Pankhuri lowered her head in shame and pain. Pankhuri ने अपना सिर जो है नीचे झुका लिया शर्म के मारे। She hid her face in her palms and wept. उसने जो अपना चेहरा अपनी हथेली से छुपाया और रोने लग गई। She was ugly no doubt, वो बदसूरत थी, इसमें कोई शक नहीं था। The left side of her face was completely scarred, कि उसके फेस पे जो लेफ्ट साइड था उस पे जो है निशान बने हुए थे। There was only a slit where her left eye should have been and what was left of her ear was a tiny piece of flesh. उसकी लेफ्ट आई के पास जो एक छेद था और जो उसके ईयर थे उसके पास जो एक छोटा सा जो है मांस का पीस था। She and her mother had been caught in a fire when she was an infant. जब वो छोटी थी, इन्फेंट मीन्स शिशु, कि जब वो बच्ची थी तो वो और उसकी जो मदर थी ना वो जो है आग में जो है जल गए थे। Her mother had escaped with a burnt hand while half of Pankhuri's face had been badly burnt. जो उसकी मदर थी उनका तो हाथ जल गया था और जो पंखुड़ी थी उसका आधा फेस जल गया था। However, Pankhuri was a happy go lucky child. Uh, she did not believe in blaming fate or moping over her ill luck, but she could not stop her tears when her classmates got really mean. जो पंखुड़ी थी वो हमेशा से खुश रहती थी, लेकिन जो पंखुड़ी थी वो हमेशा से खुश रहती थी, वो अपनी किस्मत पे जो है ब्लेम नहीं करती थी कि जो है वो बच गई, वो लकी थी कि वो आग से बच गई। बट जब उसके क्लासमेट्स मीन्स जो उसके साथ में पढ़ते थे ना बच्चे स्कूल के, वो जब उसको चिढ़ाते थे तो उसको जो है रोना आता था।
Pankhuri was good in studies. Whenever her classmates needed her notes or wanted to have a doubt cleared, they would come to her. She was kind and forgiving and would willingly help them. Pankhuri जो है वो पढ़ाई में बहुत अच्छी थी। जब भी क्लासमेट्स जो थे उसके, जब उनको कोई नोट्स या फिर कुछ समझना होता था तो वो उसके पास आते थे और वो जो है दयालु थी बहुत, वो सबकी जो है हेल्प करती थी। But at the other times when they did not need her help they avoided her. कि जब उन बच्चों को उसकी हेल्प नहीं चाहिए होती थी तो वो उसको अवॉइड करते थे। She longed to have a real friend but she had none. वो चाहती थी कि उसके बहुत सारे दोस्त हो लेकिन उसके एक भी दोस्त नहीं था। On the road, in the bus, in the park, wherever she went people would turn and stare at her. Road पे चलती थी या बस में या पार्क में, जहाँ पर भी वो जाती थी ना, लोग जो है उससे फेस उससे पलट लेते थे अपना। Their faces reflected many emotions, horror, revulsion, pity, but never friendship, affection और इवन एक्सेप्टेंस एक्सेप्टेंस। जो उन लोगों के चेहरे थे ना, उन पर डर था, दया थी, लेकिन फ्रेंडशिप नहीं थी। मतलब कोई भी नहीं चाहता था कि वो पंखुड़ी का दोस्त बने। Pankhuri was good at drawing too. Pankhuri जो है उसकी ड्राइंग भी बहुत अच्छी थी। But she spent most of the time drawing the things considered ugly, bats, lizards, snails, vultures, toads, weeds and such things. Pankhuri जो थी वो हमेशा से ऐसी ड्राइंग बनाती थी जो चीज़ें अगली होती, जैसे कि बैट्स मीन्स चमगादड़, लिजर्ड्स छिपकली, स्नेल्स, वल्चर्स गिद्ध, मेंढक, such things. That evening Pankhuri decided to draw the ugliest creature anybody could have ever imagined. एक दिन शाम के टाइम पंखुड़ी ने डिसाइड किया कि वो जो है सबसे गंदा जो क्रिएचर है, सबसे गंदा दिखने वाला जानवर है ना, उसको जो है ड्रॉ करेगी। She thought and started. उसने सोचा और ड्राइंग करना शुरू किया। After three hours she looked with satisfaction at what she had drawn. तीन घंटे बाद उसने देखा, उसको सेटिस्फैक्शन हुई कि उसने जो है क्या बनाया है। It was a strange creature, the body of a lizard, the head of a toad, and the wings of a bat, the eyes of a cobra looking in opposite directions and uh, snout that of a wild boar. Pankhuri ने जो ड्राइंग बनाई थी वो एक अजीब तरह की ड्राइंग थी। Uh, उसमें क्या था कि लिजर्ड की बॉडी थी, छिपकली की बॉडी थी और जो सर था वो एक मेंढक जैसा था, जिसके पंख थे वो चमगादड़ के थे और जो आँखें थी वो कोबरा जैसी थी और जो और क्या था वो कैसा लग रहा था, एक वाइल्ड बोर की तरह। बोर होता है एक तरह का पिग, बोर होता है एक तरीके का पिग, तो वो एक वाइल्ड बोर की तरह जो उसको दिखाई दे रहा था। Its body was dirty brown with green and slimy scales. उसकी जो बॉडी थी वो डर्टी थी, ब्राउन कलर में थी, ब्राउन था, ग्रीन था और उसके जो बॉडी पे स्केल्स बने हुए थे। Of course it was very ugly. ये वाकई में बहुत भद्दा था, बहुत बुरा था। She thought for its name and then wrote Horrid. उसने उसका नाम सोचा, फिर उसने उसका नाम रखा Horrid. Pankhuri stuck the painting on the wall opposite her bed and slept. Pankhuri ने क्या करा, अपने जो बेड था उसके अपोजिट जो है उसने वॉल पर उस पेंटिंग को लगाया और सो गई। She fell fast asleep and soon she was dreaming. वो जल्दी ही सो गई, फिर उसको जो है सपना आया। Horrid was in her dream. जो हॉरिड था, जो उसने ड्राइंग बनाई थी ना, वो जो है उसके सपने में आया। He slowly emerged out of the painting and stood before her. वो धीरे धीरे उस पेंटिंग से बाहर निकला और उसके जो है पास आके खड़ा हो गया। She was petrified too.
The extreme. वो जो है डरी हुई थी बहुत ज़्यादा। She cried in horror because nothing could be more frightening than him, not even herself. वो जो है डर के मारे रोई क्योंकि उसको जो है वो बहुत ज़्यादा जो डरावना लग रहा था, खुद से भी ज़्यादा डरावना लग रहा था वो उसको। Then she heard a sweet voice from the creature, look at me Pankhuri. फिर उसको जो है उस क्रिएचर से बहुत ही प्यारी सी आवाज़ सुनाई दी कि लुक एट मी पंखुड़ी, कि पंखुड़ी मेरी तरफ देखो। Pankhuri slowly looked up, Pankhuri ने धीरे से उसको देखा। Before her stood the creature in all his astounding ugliness, and then she saw that the creature was changing. Uh, the scales changed into wings, the mouth changed into a long beak, the body was all covered with fur, and in no time stood before her a swan, the most beautiful bird she could ever imagine. फिर क्या होता है, जो क्रिएचर था जो उसने बनाया था पंखुड़ी ने, होरिड, वो जो कन्वर्ट हो जाता है किसमें, जो उसके स्केल्स थे वो विंग्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, उसका जो माउथ था वो लॉन्ग बीक, मतलब जो उसकी चोच है वो लंबी हो जाती है, जो उसकी पूरी बॉडी थी वो फर से कवर हो जाती है, और, और वो एक तरीके का स्वान बन जाता है, सबसे सुंदर swan. How have you changed, asked the astonished Pankhuri. Pankhuri पूछते हैं कि तुम कैसे चेंज हुए, तुम कैसे बदले। Horrid only smile, it was the most attractive smile. Horrid जो है सिर्फ वो मुस्कुराया और ये बहुत अच्छी उसकी मुस्कुराहट थी। How did you change from the ugliest creature to the most beautiful one, asked Pankhuri. Pankhuri पूछते हैं कि तुम सबसे बदसूरत क्रिएचर दिख रहे थे, लेकिन अब तुम सबसे सुंदर कैसे दिख रहे हो। As your thoughts so your face, do you understand me, Horrid said. कहता है कि जैसे तुम्हारी सोच है ना वैसे तुम्हारा फेस है, क्या तुम समझ रहे हो कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। No said Pankhuri briefly. Pankhuri बोली कि नहीं। You see more important than this body is what is within. वो बोलता है कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये बात है कि इस बॉडी के अंदर क्या है। In the inside of us we have feelings and emotions, कि हमारे अंदर क्या है, फीलिंग्स हैं, इमोशंस हैं। If they are beautiful you ought to be beautiful. कह रहा है अगर तुम्हारे इमोशंस, तुम्हारी फीलिंग्स ब्यूटीफुल है तो तुम भी जो है ब्यूटीफुल हो। अगलीनेस और beauty of the body does not matter much said Horrid. कहता है कि बदसूरत और खूबसूरती जो है वो बॉडी पे मैटर नहीं करती। Pankhuri looked on while Horrid said real beauty lies within. Pankhuri जो है हॉरिड को देख रही थी, हॉरिड कह रहा था कि जो सच्ची जो ब्यूटी है, अच्छी सुंदरता जो है वो हमारे अंदर है, हमारे चेहरे पर नहीं है। You can find a number of people who were great in mind but ugly in body. कहता है कि तुम्हें बहुत से ऐसे लोग मिल जाएंगे जो कि दिमाग से तेज हैं और बॉडी से जो है वो अगली हैं, मीन्स बदसूरत है। They all are considered beautiful, और वो सब क्या होते हैं, उन सबको हम क्या बोलते हैं, ब्यूटीफुल बोलते हैं। It is due to their beautiful mind, क्योंकि उनका माइंड ब्यूटीफुल होता है। काइंड इमोशंस, उनके इमोशंस काइंड होते हैं, वो दयालु होते हैं। एंड नोबल फीलिंग्स, उनकी जो फीलिंग्स है वो अच्छी होती है। Then why do I not look beautiful, asked Pankhuri. फिर पंखुड़ी बोलती है कि मैं सुंदर क्यों नहीं दिखती फिर। You have been looking only at your physical body, here is a magic mirror, look in it जो हॉरिड है वो बोलता है कि तुम जो है, हॉरिड बोलता है कि तुम जो है वो अपनी सिर्फ फिजिकल बॉडी को देख रही हो। कह रहा है ये एक मैजिक शीशा है, इसके अंदर देखो। You will find yourself the most beautiful girl in the world, said Horrid as he took out a large mirror from behind him. अपने पीछे से जो है वो बहुत बड़ा शीशा निकालता है और उसको बोलता है पंखुड़ी को कि इसके अंदर खुद को देखो, तुम्हें जो है, तुम जो है खुद को वर्ल्ड की सबसे मोस्ट ब्यूटीफुल लड़की जो है पाओगी। As Pankhuri looked in the mirror, she found that standing in front of her was the most beautiful girl she had ever seen in her life. जैसे ही पंखुड़ी ने शीशे में खुद को देखा, उसको लगा कि ये लड़की तो वर्ल्ड की सबसे सुंदर लड़की है। Her lovely eyes filled with warmth, her skin glowing and her face full of joy, she looked like a goddess. जो उसकी आईज थी वो फिल हो गई थी विद वार्मथ से, उसकी स्किन ग्लो कर रही थी, उसका जो फेस था उस पर खुशी थी और वो बिल्कुल एक गॉडेस लग रही थी। Who is this girl, is she a fairy? वो बोल रही है कि ये लड़की कौन है, क्या ये कोई परी है? That girl is you little one, what are you, what you are looking at is a mirror. वो कहता है कि ये तो, ये तुम ही तो हो, तुम शीशे में क्या देख रही हो, तुम्हारा रिफ्लेक्शन है ये। This mirror reflect the thought in your mind and the feelings in your heart, said Horrid. Horrid बोलता है कि ये जो शीशे में तुम देख रहे हो ना, ये तुम्हारे, अ, ये चेहरा तुम्हारे माइंड में रिफ्लेक्ट हो रहा है और जो फीलिंग्स है तुम्हारे हार्ट में रिफ्लेक्ट हो रही है। Your face is the reflection of your pure mind and heart. कह रहा है जो तुम्हारा चेहरा है ना वो रिफ्लेक्शन है तुम्हारे प्योर दिल का और दिमाग का। You are a lovely person within and at you are a lovely person within and it shows on your face outside. कह रहा है कि तुम अंदर से सुंदर हो ना, तभी तुम्हारे जो है बाहर सुंदरता दिखाई दे रही है। Just then Pankhuri woke up from her dream. तभी जो है पंखुड़ी अपने सपने से बाहर आती है। She opened her eyes and looked around. वो अपने आंखें खोलती है और चारों तरफ देखती है। The picture of Horrid was still on the wall but it did not appear to be ugly any more to her. जो हॉरिड की पिक्चर थी वो उसको अभी भी वॉल पे दिखाई दे रही है, लेकिन उसको अब वो अच्छी लग रही है। She stood up and stood in front of the mirror. वो खड़ी हुई और फिर शीशे के सामने जाकर खड़ी होती है। She saw that despite the scar on her face she was a beautiful girl. खुद देखे कि वो एक सुंदर लड़की जो है वहाँ पर खड़ी है। Her pretty face was glowing in the happiness. जो उसका सुंदर सा चेहरा था वो जो है खुशी से ग्लो कर रहा था, खुशी से चमक रहा था।